Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains competition, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन आप लोगों को एक्सक्लूसिवली फ्री ऑफ कॉस्ट करवाई जाती है। मतलब ये कि यहाँ पे कभी ऐसा नहीं होता कि आपको किसी एग्जामिनेशन से रिलेटेड कुछ कंटेंट का कुछ पोर्शन देख, देखने के लिए या एक्सेस करने के लिए मिले और उसके बाद में आपसे ये बोला जाए कि बचा हुआ कोर्स या बचा हुआ कंटेंट देखने के लिए या तो आपको किसी तरीके की कोई फ़ीस देना पड़ेगी या कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा मैग्नेट ब्रेन्स पर नहीं होता। मैग्नेट ब्रेन्स प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा का सारा quality educational content exclusively free of cost लेकर आने के लिए, जिसकी मदद से आप लोग अपने एग्जामिनेशंस की तैयारी एक वेल गाइडेड मैनर में कर पाएँ, स्मार्ट एफर्ट्स के साथ में कर पाएँ और कंफर्टेबली आप लोग अपना सिलेक्शन ले सकें, अच्छे अच्छे पदों पर पहुँचें, देश की तरक्की और उन्नति में आप लोग भी अपना एक योगदान दें, आपका भी एक कंट्रीब्यूशन हो और समाज में आपका सम्मान हो, आपकी प्रतिष्ठा हो। यही मैग्नेट ब्रेन्स का ध्येय है और इसी को ध्यान में रखकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। एंड इसी नोट पर हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। सो लास्ट सेशन तक हम लोगों ने आ, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन की कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में हम लोग जो बातचीत कर रहे थे, indian polity के बारे में जो भी हम लोग बातचीत कर रहे थे, उसमें हम लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन का जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड था वो वाला पोर्शन पढ़कर ख़त्म कर दिया था। हमने ये देख लिया था कि कॉन्स्टिट्यूशन के वो हिस्टोरिकल कौन कौन से लैंडमार्क्स रहे हैं जिनका, या फिर हिस्ट्री में वो कौन कौन से इंपॉर्टेंट लैंडमार्क्स रहे हैं जिसका हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की मेकिंग के ऊपर और उसके नेचर के ऊपर, उसकी प्रकृति के ऊपर एक असर या फिर एक प्रभाव हमको देखने के लिए मिलता है। इंपॉर्टेंट टॉपिक था, हमने उसको एंटायरिटी में कवर किया था। एक एक एक्ट, चाहे वो ईस्ट इंडिया कंपनी के टाइम पीरियड का रहा हो, चाहे वो ब्रिटिशर्स के टाइम पीरियड का रहा हो, सब कुछ हम लोगों ने देखा था जो हिस्टोरिकली कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग का कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग की जर्नी का पार्ट माना जाता है। वो सारी चीज़ें हम लोगों ने देख देख कर ख़त्म करी थी। आज का जो सेशन है, मैं उसी पर्टिकुलर चैप्टर के ऊपर MCQs वगैरह की एक बैट, एक बैटरी आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ। इसमें हम लोग अब उस पर्टिकुलर टॉपिक में से कितने क्वेश्चंस वेरियस वेरियस एग्जामिनेशंस में आ रखे हैं उनके बारे में बातचीत करेंगे, उनको डिस्कस करेंगे। हम देखेंगे किस तरीके के क्वेश्चंस वगैरह बनते हैं, कैसे क्या सॉल्व करना है, प्लस हमें हमारा नॉलेज टेस्ट करने का मौका भी जो है इसमें मिलेगा, क्योंकि सारे के सारे क्वेश्चंस किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं एंड हमारा जो नॉलेज बेस है, जो हमारा टॉपिक है, उसी में से ये जो जिसका नाम है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, उसी में से आए हुए क्वेश्चंस हैं। तो कितने क्वेश्चंस हमसे बन रहे हैं, कितने क्वेश्चंस हमसे नहीं बन रहे हैं, कितने क्वेश्चंस हमको लगता है कि हम सही कर रहे हैं, उनका जवाब सही नहीं आ रहा है, इस सब की मदद से हमें ये पता चलेगा, हमें ये समझ में आएगा कि अभी हमारी प्रिपरेशन का स्तर कितना है, कितना लेवल है और अभी हमें कितना और मेहनत करने की ज़रूरत है, कितना और पुश मारने की ज़रूरत है। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग आज के सेशन में देखेंगे। इंटरेस्टिंग सेशन रहने वाला है, मज़ेदार सेशन रहने वाला है, कहीं ना कहीं हमारे लिए सेल्फ रियलाइजेशन वाला सेशन भी रहने वाला है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें अवगत कराएगा हमारी प्रिपरेशन की जो एक्चुअल स्थिति चल रही है उसके साथ में। तो now without any further ado here we begin. Subject हमारा general studies, पढ़ उसमें हम indian polity रहे और आज हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जो था कॉन्स्टिट्यूशन का उसके ऊपर MCQs वगैरह की टेस्ट बैटरी लगाएंगे। चलें शुरू करते हैं।
तो पहला जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है, by which of the following act the first step taken by the British government to control and regulate the affairs of East India Company in India. इनमें से कौन से एक्ट की मदद से ब्रिटिश गवर्नमेंट ने वो पहला कदम उठाया था जिसकी मदद से वो ईस्ट इंडिया कंपनी के अफेयर्स को या उनकी हरकतों को इंडिया में कंट्रोल करना चाहते थे। ऑप्शंस हैं हमारे पास में regulating act of 1773, Pitt's India act of 1784, charter act of 1833 and charter act of 1793। तो सवाल क्या पूछा गया है, वो पहला कदम बताइए, वो पहला एक्ट बताइए जिसको पास किया गया था ताकि ईस्ट इंडिया कंपनी की, और किसके द्वारा पास किया गया था, ब्रिटिश पार्लियामेंट जो इंग्लैंड में बैठी हुई थी या लंदन में बैठी हुई थी उसके द्वारा, ताकि यहाँ हिंदुस्तान में ईस्ट इंडिया कंपनी की हरकतों के ऊपर लगाम लगाई जा सके, कंट्रोल किया जा सके या फिर उनको नकेल कसी जा सके। दूसरे शब्दों में उनको और ज़्यादा उत्तरदायी बनाया जा सके, किसके प्रति, ब्रिटिश पार्लियामेंट के प्रति। तो इस, इसका सही जवाब है regulating act of 1773। Regulating act of 1773 बाकायदा इसमें रेगुलेटिंग शब्द ही आ रहा है और ये पूरा का पूरा एक्ट जो है रेगुलेट करने के लिए लाया गया था ईस्ट इंडिया कंपनी को। तो 1793 का रेगुलेटिंग एक्ट जो है ये पहला कदम था, ये पहला स्टेप था जिसकी मदद से British parliament East India company को कंट्रोल करना चाहती थी। अब इसके बारे में हम लोगों ने बात करी थी, तो पहले वाले क्वेश्चन का सही जवाब हो गया है ए। चलें अगला देखते हैं। In which of the following acts the provision was made for establishment of Supreme Court at Calcutta? इनमें से कौन से एक्ट में कलकत्ते में सुप्रीम कोर्ट स्टैब्लिश करने का प्रोविजन किया गया था? Regulating act of 1773, charter act of 1813, Pitt's India act of 1784 and charter act of 1833। इसका जवाब क्या हो जाएगा? इसका जवाब हो जाएगा रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 में जो है ये प्रावधान या फिर ये प्रोविजन किया गया था कि कलकत्ते में एक सुप्रीम कोर्ट खोला जाएगा, उसमें फिर आपके चीफ, एक चीफ जस्टिस और तीन और जजेस वगैरह होंगे, इस तरीके की भी बात थी। और 1784 से ये सुप्रीम कोर्ट जो है काम करने भी लगा था। तो क्वेश्चन नंबर टू का जवाब जो है वो भी रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 है। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं। The first definite step to provide parliamentary control over East India Company was taken by. वो पहला डेफिनेट स्टेप जो लिया गया था जिसकी मदद से ब्रिटिश पार्लियामेंट का कंट्रोल ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर बढ़ाया जाए, वो कब लिया गया था या फिर वो कौन से एक्ट के तहत लिया गया था? क्वेश्चन आपके ऑप्शंस हैं regulating act of 1773, Pitt's India act of 1784, charter act of 1793 and charter act of 1813। फिर से अपना घुमा फिरा के वही सवाल पूछा जा रहा है। मैंने भी आपको पहले क्वेश्चन में बताया कि रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 जो है वो पहली कोशिश थी ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा, वो पहला स्टेप था जो उन्होंने उठाया था जिसकी मदद से ईस्ट इंडिया कंपनी की हरकतों के ऊपर नकेल कसी जा सके हिंदुस्तान में, उनको ब्रिटिश पार्लियामेंट के प्रति और ज़्यादा उत्तरदायी बनाया जा सके। तो पहला डेफिनेट स्टेप जो लिया गया था जिसके मदद से आप पार्लियामेंट का कंट्रोल जो है ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर बढ़ा सको, वो किया गया था रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 में। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका भी सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Consider the following statements. The Regulating Act of 1773 was passed by British Parliament in order to. British Parliament ने 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट क्यों पास किया था? ऑप्शंस हैं establish parliamentary control over the administration of East India Company's territory in India, establish parliamentary control over the administration of East India Company's territory in India का मतलब होता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने हिंदुस्तान में जितना भी टेरिटोरियल इलाका अपने कंट्रोल में लिया था, उस पर्टिकुलर टेरिटोरियल इलाके के ऊपर जो प्रशासन वगैरह ईस्ट इंडिया कंपनी का चल रहा था उसके ऊपर वो लोग चाहते थे कि ब्रिटिश पार्लियामेंट का जो है कंट्रोल वगैरह बढ़ाया जा सके, पहली चीज़। Make the governor of Bengal as the governor general of Bengal, दूसरी चीज़, यानी कि बंगाल का जो गवर्नर था उसको गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो है वो बना दिया जाए। तीसरी चीज़ विच ऑफ द स्टेटमेंट, तीसरी चीज़ end of the dual system of administration in India. India में ड्यूअल सिस्टम जो था एडमिनिस्ट्रेशन का उसको खत्म उसको खत्म करने के लिए जो है इस सारी चीज़ को किया गया था। चले देख लेते हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये कि रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 जब पास किया गया था उसके जो प्रावधान हमने देखे थे उसमें से वो वाला प्रावधान जो आपको डेफिनेटली पता हो, इस तरीके के क्वेश्चंस वगैरह में जब आपको एक से ज़्यादा या दो से ज़्यादा स्टेटमेंट्स दिए गए हों तो फिर वो वाला स्टेटमेंट जो आपको पक्का पता हो कि सही है, पहले हम लोग उस पर जाते हैं। रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 में एक चीज़ तो हुई थी कि गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया गया था और वो पहला लड़का या वो पहला बंदा जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना था उसका नाम क्या था? लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स। तो सेकंड वाला स्टेटमेंट तो जो है आपका अपने को पता ही है कि सही ही सही है, यानी कि आपके या आपका ये वाला स्टेटमेंट ऑप्शन नंबर डी जो है वो कटकर अलग हो गया क्योंकि इसमें सेकंड स्टेटमेंट नहीं आ रहा। हमको क्या बताना है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट जो दिए गए हैं वो सही हैं। अब अपने को ये तो पक्का पता है कि सेकंड स्टेटमेंट सही है, सेकंड स्टेटमेंट सही है इसका मतलब या तो ए सही है या फिर बी सही है या फिर सी सही है। या तो आप ऐसे देख लें, इस तरीके से आप थोड़ा सा एलिमिनेशन वगैरह करके ऑप्शंस कट कर सकते हैं, या फिर आप ये कर सकते हैं कि वो पकड़ लें जो आपको पक्का पता हो कि गलत है। ठीक है जी, आपको पक्का पता है कि एक स्टेटमेंट जो है वो गलत है तो उसकी मदद से भी जो है इसको सॉल्व किया जा सकता है। ऐसी कंडीशन में क्या किया जाएगा, ऐसी कंडीशन में ये किया जाएगा, आप सबसे गलत वाला स्टेटमेंट देख लीजिए। सबसे गलत वाला स्टेटमेंट इसमें ऑप्शन नंबर थर्ड है। ऑप्शन नंबर थर्ड क्या बोल रहा है? Make the governor of Bengal as the governor general of, third वाला स्टेटमेंट कह रहा है end of dual system of administration in India. तो ड्यूअल सिस्टम वगैरह जो है एडमिनिस्ट्रेशन में ईस्ट इंडिया कंपनी के टाइम पीरियड में रेगुल आपका पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784 ने स्थापित किया था। ठीक है, रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 आया है, उसने तो पार्लियामेंट्री कंट्रोल को बढ़ाने की कोशिश करी थी। इसके बाद में पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784 आया और 1784 वाले पिट्स इंडिया एक्ट ने जो है आपका कोशिश आपने ड्यूअल सिस्टम स्थापित किया था और उसके बाद में फिर वो ड्यूअल सिस्टम चला था। तो 17 में तो ड्यूअल सिस्टम जो है एडमिनिस्ट्रेशन का स्थापित भी नहीं हुआ था। हम लोगों ने बात करी थी इसके बारे में। पिट्स इंडिया एक्ट ने जो है ड्यूअल सिस्टम स्थापित किया था सत्रह सौ चौरासी वगैरह में, या सिस्टम ऑफ डुअल गवर्नमेंट स्थापित किया था। तो यहाँ पर यह स्टेटमेंट गलत हो जाता है। अब तीसरा स्टेटमेंट गलत हो गया तो फिर आप ए काट सकते हो, आप सी काट सकते हो, आप डी काट सकते हो, बी वाला स्टेटमेंट जो है अपने आप सही हो जाएगा। ये जो मैं चीज़ आपको बता रहा हूँ उसे बोला जाता है एलिमिनेशन मेथड या फिर एलिमिनेशन टेक्निक। जनरली अगर आपको इस तरीके के सवाल मिलते हैं जिसमें दो तीन स्टेटमेंट दिए हों तो इसमें कम अज़ कम एक स्टेटमेंट या फिर दो स्टेटमेंट भी कई बार ऐसे होते हैं जो आपको लगता है कि जिनके बारे में शायद आपको कोई अंदाज़ा नहीं होता या फिर आपको कुछ कन्फ्यूजन की स्थिति बनी रहती है। ऐसी परिस्थिति में दो चीज़ें होती हैं, या तो आप जो आपको पक्का पता है कि सही है उसकी मदद से खेलो, या फिर आपको जो पक्का पता है गलत है उसकी मदद से खेलो। उससे ऑप्शंस एलिमिनेट हो जाते हैं और ऑप्शंस एलिमिनेट होने के बाद में आप फिफ्टी फिफ्टी की स्थिति में आ जाते हो। या तो आपको पूरा पूरा जवाब ही मिल जाएगा या फिर आप फिफ्टी फिफ्टी की स्थिति में आओगे और उसकी मदद से आप सॉल्व कर दोगे। तो यहाँ पर इस, इसका थोड़ा सा जो है हमको ध्यान रखना है। रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 पास किया गया था ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा, क्योंकि वो चाहते थे पार्लियामेंट्री कंट्रोल जो है ईस्ट इंडिया कंपनी के अफेयर्स के ऊपर बढ़ाया जाए। ये स्टेटमेंट सही है। गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो था, गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया जाए, ये बात भी सही है, मगर ड्यूअल सिस्टम वाली बात गलत है। तो अगर दोनों स्टेटमेंट पता है तब तो अपन डायरेक्ट बोल सकते हैं कि ये भी आपका वन एंड टू है, मगर कई बार जनरली लोगों को कंफ्यूजन हो जाता है, पहले स्टेटमेंट में हो जाएगा या फिर दूसरे स्टेटमेंट में हो जाएगा, तो या फिर प्रेशर के चलते भी कई बार हो जाता है। तो इसके ऐसी कंडीशन में सबसे पहले वो वाला स्टेटमेंट अपने को देखना है जो डेफिनेटली पता हो कि गलत है। तो end of dual system of administration in India ये गलत है, क्योंकि सत्रह सौ तिहत्तर में ड्यूअल सिस्टम आया ही नहीं था, ये तो आपका पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में आया। तो ये वाला स्टेटमेंट अगर गलत हो गया तो तीसरा स्टेटमेंट जहाँ जहाँ दिख रहा है वो काट दो, ए कट गया, सी कट गया, डी कट गया। अब अगर पहले और दूसरे के बारे में पक्का नहीं भी पता है तो मगर तीसरे के बारे में पक्का पता है कि वो गलत है, तो उसकी मदद से भी आप सही जवाब तक पहुँच जाओगे और यहाँ से जो बी है वो आपका सही स्टेटमेंट हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है इसको सॉल्व किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर का जो सही जवाब है वो हो गया ऑप्शन नंबर बी। चलें, अब कई बार इसमें जो है वो वन टू थ्री भी आपको देखने को मिल जाएगा, कई बार जो है आपका वन एंड थ्री भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो देखिए ऐसा है, मार्केट में अलग अलग जो किताबें हैं उसमें कई बार आपको सवालों के जवाब गलत मिलते हैं, इसलिए इसका ध्यान रखना है कि अपन ने अगर स्टैंडर्ड किताबों से पढ़ाई करी है तो स्टैंडर्ड किताब किताबों में जो लिखा है उसी को हम लोग सही जो है लेकर चलेंगे। तो यहाँ पर इसका जो जवाब है वो आपका वन एंड टू हो जाएगा। पूरा मैंने लेक्चर्स वगैरह जब लिए थे तो उसका डिटेल में डिस्कस किया था। जिन लोगों ने अभी तक नहीं पढ़ा है, मेरी सलाह उनको रहेगी कि आप जाके indian polity का जो पहला लेक्चर था कॉन्स्टिट्यूशन हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, जाकर उसे देखें। दो तीन पार्ट्स में हम लोगों ने कवर किया, मगर डिटेल में मैंने सारी की सारी चीज़ें उसमें बताई हैं। चले अगला देखते हैं, पांचवा। Which act passed by the British Parliament to address the shortcomings of the Regulating Act 1773 is also known as East India Company Act 1784?
अब इनमें से कौन सा कानून जो या फिर कौन सा एक्ट जो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने पास किया था रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 की जो कमियां हैं उनको दूर करने के लिए, उसको ईस्ट इंडिया कंपनी एक्ट 1784 के नाम से भी जाना जाता है। थोड़ा सा पेचीदगा, पेचीदगी भरी लैंग्वेज है, मगर एक बार फिर से देखते हैं क्या बोला गया है। आपने कानून पास किया था रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773, उसके बाद कुछ वक्त आपने उसको लागू करवाया, उसके कुछ वक्त में आपको फिर समझ में आया कि इस कानून में कुछ कमियां हैं, इसमें कुछ शॉर्ट कमिंग्स हैं, तो उन कमियों को दूर करने के लिए फिर आपने क्या किया है, आपने एक और कानून पास किया। अब उस कानून के कई सारे नाम थे, उसमें से एक नाम था ईस्ट इंडिया कंपनी एक्ट 1784, मगर उसका एक और दूसरा प्रचलित नाम था, वो दूसरा प्रचलित नाम क्या था वो हमको बताना है। इसका जवाब है पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784। अगर नहीं भी समझ में आ रहा, 1784 यहाँ पर दिख रहा है और 1784 यहाँ पर दिख रहा है, कॉमन सेंस से भी ये क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। ठीक है जी। अब ये सवाल पूछा कहाँ पे गया है, एसएससी में आया हुआ क्वेश्चन है 2019 में, कॉमन सेंस से भी ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। सत्रह सौ चौरासी में अगर कोई कानून पास हुआ है उसको किसी भी नाम से जानोगे, मगर उसके आगे सत्रह सौ चौरासी तो आएगा ना। ऐसा थोड़ी ना हो सकता है कि कोई कानून सत्रह सौ चौरासी में पास हुआ और उसको किसी और नाम से बोलने के चक्कर में सत्रह सौ तिहत्तर बोल दिया या अठारह सौ इकसठ उसके आगे लगा दिया या एटीन फिफ्टी एट लगा दिया। 1784 में अगर किसी कानून का कुछ भी नाम हो मगर उसके सामने अगर 1784 लिखा हुआ है तो उसको किसी भी नाम से बुलाओ, 1784 तो उसमें आएगा। इस कॉमन सेंस के बेसिस पर भी जो है आप लगा सकते हो पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784। और अगर ऐसे नहीं भी करना चाहते तो ये एक फैक्ट है कि आपका रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 में जो कमियां थी उनको दूर करने के लिए आपका पिट्स इंडिया एक्ट 1784 लाया गया था। इसके पहले एक और कानून लाया गया था मगर वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ सेवनटीन एटी फोर ने इसकी काफ़ी सारी कमियां दूर करी थी, इसलिए ये ऑप्शन सही है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number six. The act during the regime of East India Company responsible for paving the way for shipments of opium to China is. East India Company के टाइम पीरियड में एक कानून पास हुआ था जिसने इंडिया से चाइना में ओपियम वगैरह या जो अफीम वगैरह है उसको भेजने की आ, उसको भेजने की जो है अनुमति वगैरह दी थी या उसका रास्ता या उसका मार्ग प्रशस्त किया था। अब हमको ये बताना है कि वो कौन सा कानून है। फिर से सवाल सुनिए, the act during the regime of East India Company, यानी कि ये कानून कब आया था? ईस्ट इंडिया कंपनी के टाइम पीरियड में आया था। पहली चीज़, responsible for paving the way for shipments of opium, इसने क्या किया है? इसने वो मार्ग प्रशस्त किया है, इसने वो रास्ता खोला है जिसके चलते फिर बाद में इंडिया से चाइना तक आपका अफीम या फिर अफीम वगैरह जो है उसकी शिपमेंट वगैरह की जा सकी या इंडिया से चाइना में अफीम जो है एक्सपोर्ट किया जा सका। अब हमें ये बताना है कि उस कानून का नाम क्या है। ऑप्शंस हैं द सेटलमेंट एक्ट 1781, दूसरा है चार्टर एक्ट 1793, तीसरा है चार्टर एक्ट 1784 और ऑप्शन नंबर डी है नन ऑफ द अबो। इसका जवाब हो जाएगा चार्टर एक्ट 1793। चार्टर एक्ट 1793 वो कानून है जिसने कई सारे प्रावधान थे उसमें, मगर एक ये प्रावधान था कि हिंदुस्तान से इंडिया, हिंदुस्तान से चाइना वगैरह में जो है आप ओपियम वगैरह सप्लाई कर सकते हैं। चलें, इसके बाद फिर हम लोगों ने जमकर जो है ओपियम वगैरह या अफीम को सप्लाई किया और चीनियों को नशेड़ी बनाने में हमारा एक बहुत बड़ा योगदान जो है उसके बाद से है। हालांकि हमारा नहीं है, ईस्ट इंडिया कंपनी वालों ने किया था, मगर अफीम हमारा था।
तो कह सकते हैं कि हमारा अफीम खा खा के चीनी नशेड़ी हो गए थे। खैर, question number seven, Which act of British Parliament abolished the East India Company monopoly over trade in India? इनमें से कौन से कानून ने या इनमें से ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा पास किए गए किस कानून ने ईस्ट इंडिया कंपनी की जो मोनोपोली थी ट्रेड के ऊपर हिंदुस्तान में उसको ख़त्म किया? पहले तो ये समझते हैं कि मोनोपोली का मतलब क्या होता है ट्रेड के ऊपर। देखिए, सपोज कर लीजिए कि अगर इस देश में, अगर ये इंडिया है अपना देश, इसमें अगर लेट्स से मोबाइल की सर्विसेज वगैरह प्रोवाइड करने के लिए सिर्फ अगर एक ही कंपनी को ठेका दे दिया जाए और बाकी सबसे बोला जाए कि आप लोग ये व्यापार नहीं कर सकते, तो फिर उस कंपनी की मोनोपोली हो जाएगी। अब वो जितने दाम पर चाहे उतने दाम पर आपको जो है सर्विसेज वगैरह प्रोवाइड करेगी, क्योंकि अब आपके पास में कोई ऑप्शन नहीं है, आ, क्योंकि कोई दूसरा जो है वो सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करता। तो आपकी इच्छा हो या ना हो, आपको मोबाइल सर्विसेज क्योंकि ज़रूरी हो गई हैं, इंटरनेट हो गया, कॉलिंग वगैरह करनी हो गई, सारी सर्विसेज वगैरह जो हैं उसी कंपनी वगैरह से आपको लेना पड़ेंगी और उसी कंपनी वगैरह से आपको फिर अपने उनके मनमाने दाम पर या जिस तरह से वो आपको देना चाहें, जिन टर्म्स एंड कंडीशंस पर, उस पर जो है आपको उनका माल लेना पड़ेगा। ये जो चीज़ है इसको कहा जाता है मोनोपोली। अब लगभग लगभग कुछ इसी तरीके की कहानी जो है इंग्लैंड के रिस्पेक्ट में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंडिया में क्रिएट कर रखी थी। मतलब ये कि इंग्लैंड से या फिर यूनाइटेड किंगडम वगैरह से आपका एक ईस्ट इंडिया कंपनी के अलावा कोई और जो है हिंदुस्तान में ट्रेड नहीं कर सकता था। मतलब ये कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो है सिर्फ वही हिंदुस्तान में जो भी सामान वगैरह है उसका ट्रेड करती थी, यहाँ से लेकर वो जाती थी आपका इंग्लैंड, और इंग्लैंड में फिर अब क्योंकि कोई और ट्रेड कर नहीं सकता था, मसाले हो गए, सिल्क क्या और सिल्क और कॉटन के टेक्सटाइल्स हो गए, बाकी सारी चीज़ें हो गई, इनको फिर वो लोग मनमाने दामों पर बेचा करते थे और इससे खूब प्रॉफिट वो लोग कमा रहे थे। तो ये पर्टिकुलर मोनोपोली जो इनकी व्यापार के ऊपर या हिंदुस्तान में जो ट्रेड के ऊपर ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो मोनोपोली बना रखी थी, इसको लेकर इंग्लैंड में भी काफ़ी ज़्यादा शोर शराबा उठता था और लोग बोलते थे कि ये तो कोई बात नहीं होती है, ये मोनोपोली वगैरह ख़त्म करवाई जाए। तो अकॉर्डिंगली फिर इस मोनोपोली को ख़त्म करवाने के लिए कानून पास किया गया था और इस कान इस कानून ने जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली ट्रेड में ख़त्म कर दिया। और उस कानून का नाम क्या था? उस कानून का नाम था चार्टर एक्ट ऑफ 1813। तो चार्टर एक्ट ऑफ 1813 ने क्या किया, ईस्ट इंडिया कंपनी के जो व्यापार पे मोनोपोली थी कि हिंदुस्तान से व्यापार जो है या हिंदुस्तान में इंग्लैंड देश से जो व्यापार करने का अधिकार या राइट था सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी के पास में था, इस व्यापार इस पर्टिकुलर राइट को ख़त्म कर दिया गया। इसमें भी हालांकि दो तीन चीज़ें थीं जिन पे ध्यान दिया गया। चाय का जो ट्रेड था, टी का जो ट्रेड था वो, ओपियम का जो ट्रेड था वो, और चाइना के साथ में जो ट्रेड हो रहा था वो, तीन चीज़ों के ऊपर कंपनी की मोनोपोली को बरकरार रखा गया। इसके अलावा फिर बाकी जो इंडिया के साथ ट्रेड वगैरह था इंग्लैंड वालों के लिए, इट वॉज थ्रोन ओपन। ठीक है जी, तो ये याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन का जो सही जवाब है वो है चार्टर एक्ट ऑफ 1813। अगला देखते हैं।
यहाँ पे मतलब ये किया गया है, आपका तीन चीज़ें हैं, चाय हो गई, अफीम हो गई या ओपियम हो गया, और चाइना के साथ में जो ट्रेड वगैरह है वो तो ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर अभी अभी भी ईस्ट इंडिया कंपनी के उसके ऊपर मोनोपोली है। इसके अलावा अगर आप कोई और चीज़ ट्रेड करना चाहते हो, अगर आप इंग्लैंड में कोई व्यापारी वगैरह हो और आके आप इंडिया में इसके अलावा कोई और चीज़ ट्रेड कर कर इंग्लैंड वापस लेकर जाना चाहते हो, तो अब आपको इजाज़त वगैरह दे दी गई, अब आपके पास में इसका ऑप्शन था। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलें आगे बढ़ते हैं। Consider the following statement about Charter Act of 1813। अब इनमें से कुछ स्टेटमेंट्स वगैरह दिए गए हैं चार्टर एक्ट ऑफ 1813 के बारे में, इनको अपने को पढ़ना है और उसके बाद फिर उसके ऊपर कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा हो गया होगा वो बताना है। तो पहला है, it ended the trade monopoly of East India Company in India except for the tea trade in tea and trade with China. ठीक है, पहला। दूसरा है, it asserted the sovereignty of British crown over Indian territories held by the company. तीसरा, the revenues of India were now controlled by the British Parliament. तीसरा, इसका सही जवाब जो है, पहली इसका जो सही जवाब है तलाशने के लिए हम लोग या तो इस तरह से जा सकते हैं कि जो सही सही है वो हम लोग पता कर लें, या फिर जो एकदम एग्जैक्टली गलत है उसकी मदद से हम लोग जो है उसको कर सकते हैं। चार्टर एक्ट ऑफ 1813 में ऐसा कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ था कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो पैसा वगैरह कमा रही है या फिर जो रेवेन्यू वगैरह उसको हो रहा है उसको ब्रिटिश पार्लियामेंट कंट्रोल करेगी। तो आपको जो तीसरा स्टेटमेंट है वो गलत हो जाता है। अब अगर तीसरा स्टेटमेंट गलत हो जाता है तो फिर तीसरा स्टेटमेंट जहाँ जहाँ दिख रहा है वहाँ वहाँ आप काट दीजिए। ऑप्शन नंबर बी चला गया, ऑप्शन नंबर सी चला गया, ऑप्शन नंबर डी चला गया। अब सिर्फ आपका एक ही ऑप्शन बचता है, वो है ऑप्शन नंबर ए। तो आप चाहो या ना चाहो वही सही हो सकता है। और ये बात सही भी है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की जो मोनोपोली थी ट्रेड में उसको ख़त्म किया गया था तीन चीज़ों में। यहाँ पर सिर्फ दो का जिक्र किया इन लोगों ने, पहला है चाय, दूसरा है इंडिया, पहला है चाइना के साथ में ट्रेड, मगर ओपीएम का ट्रेड भी जो है इसमें शामिल था। तीसरा जो है, दूसरा जो है, इसने ब्रिटिश क्राउन की जो सोवरेनिटी है उसको असर्ट किया था इंडियन टेरिटरीज वगैरह के ऊपर, तो ये बात भी सच है। तीसरा जो है रेवेन्यू वगैरह आपका कंट्रोल वंट्रोल नहीं किया जा रहा था। तो क्वेश्चन नंबर एट जो है इसका सही जवाब हो जाएगा option number A, one and two. अगला देखते हैं। Through which one of the through which one of the following were commercial activities of East India Companies finally put to end. अब इनमें से कौन से एक्ट की मदद से ईस्ट इंडिया कंपनी की जो कमर्शियल एक्टिविटीज थी उसको पूरी तरीके से खत्म किया गया था। मतलब ये कि ईस्ट इंडिया कंपनी से ये बोला गया कि अब तुम व्यापार वगैरह बंद करो, व्यापार वगैरह आपको जो है अब नहीं करना है, अब आप पूरी तरीके से एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बनकर प्रशासन संभालोगे। थोड़ा सा बैकग्राउंड समझना पड़ेगा, उसके बाद मैं आपको इसका जवाब देता हूँ। चलें पहले जवाब देता हूँ, उसके बाद मैं बैकग्राउंड समझाता हूँ। क्वेश्चन क्या बोला गया है कि इनमें से कौन से चार्टर की मदद से, इनमें से कौन से एक्ट की मदद से आपने ईस्ट इंडिया कंपनी की जो कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं उनको पूरी तरीके से खत्म कर दिया, उनको समाप्त कर दिया। तो उस एक्ट का जो नाम है वो है चार्टर एक्ट ऑफ 1833। चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में ये बोला गया कि ईस्ट इंडिया कंपनी अब व्यापार नहीं करेगी, ईस्ट इंडिया कंपनी अब पूरी तरीके से एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बनेगी और एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बनकर अपना शासन प्रशासन संभालेगी। बैकग्राउंड समझना ज़रूरी है। एक लड़ाई हुई थी जिसका नाम था बैटल ऑफ पलासी 1757 में। सत्रह सौ सत्तावन की जो ये लड़ाई है, इसके बाद में फिर एक बैटल हुई, बैटल ऑफ बक्सर 1764, और उसके बाद में फिर जो है लड़ाइयों पे लड़ाइयाँ चलती रहीं और ईस्ट इंडिया कंपनी ने धीरे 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 हिंदुस्तान के ऊपर कब्जा करना शुरू कर दिया। 1833 आते आते ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो वो इलाका जिसके ऊपर इंडिया का वो इलाका जिसके ऊपर ईस्ट इंडिया कंपनी का कंट्रोल हो गया था, वो काफ़ी बड़ा इलाका हो गया था। तो कायदे से ईस्ट इंडिया कंपनी अब दो काम कर रही थी, एक तो वो व्यापार कर रही थी और दूसरा वो क्या कर रही थी, दूसरा वो कर रही थी आपका प्रशासन वगैरह को संभाल रही थी, एडमिनिस्ट्रेशन उस सारे इलाके के ऊपर जितने के ऊपर उसने कब्जा कर रखा था। तो अब यहाँ से जो एक्ट पास हुआ है इसने ये बोला है कि अब से ईस्ट इंडिया कंपनी जो है इस तरीके की कोई भी एक्टिविटी वगैरह में आपका जो कमर्शियल एक्टिविटी वगैरह वो नहीं करेगी। अब इसका सिर्फ एक ही काम होगा और वो ये है कि ये शासन प्रशासन संभालेगी और बाकी किसी चीज़ में दखल अंदाजी नहीं करेगी। तो ये सारी चीज़ें चार्टर एक्ट ऑफ 1833 के थ्रू करवाई गई थी। इसने इसको एक कमर्शियल बॉडी जो है आ, उसकी उसके तौर पर उसकी एक्टिविटीज़ को ख़त्म करवा दिया और पूरी तरीके से इसको एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बना दिया गया था। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो सही जवाब है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला देखते हैं question number ten, Which act for the first time made it possible for Indians to take some share in the administration of their country? इनमें से कौन सा एक्ट जो है उसने ये पॉसिबल बनाया था इंडियंस के लिए कि वो अपने देश के एडमिनिस्ट्रेशन में कुछ हिस्सा जो है ले सकते हैं या उनका जो एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह चल रहा है उसमें कुछ पोर्शन वो शेयर कर सकते हैं। क्वेश्चन फिर से सुनिएगा, which act for the first time made it possible for Indians to take some share in the administration of their country. इनमें से कौन से एक्ट ने पहली बार ये पॉसिबल किया हिंदुस्तानियों के लिए कि हिंदुस्तान का जो प्रशासन चलाया जा रहा है ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा वो भी उसमें जो है हिस्सेदार बन सकते हैं, साझेदार बन सकते हैं। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा चार्टर एक्ट ऑफ 1833। हालांकि ये बात पूरी तरीके से सच भी नहीं है, पूरी तरह से आप इसको सच इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में ये प्रावधान किया गया था कि सिविल सर्विसेज वगैरह जो हैं उसमें अब इंडियंस को भी ना रोका जाए और उनको भी जो है शेयर वगैरह दिया जाए, उनको भी जो है शेयर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन दिया जाए, अगर सिलेक्शन होता है तो रखा जाए ना। मगर बाद में इस प्रावधान को जो है निगेट करना पड़ गया था। चार्टर एक्ट ऑफ 1833 से बाद में आपको इस प्रावधान को हटाना पड़ गया था क्योंकि कई सारे यूरोपियंस ने कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो हुआ करते थे ईस्ट इंडिया कंपनी के, उन लोगों ने इसका बहुत ज़्यादा विरोध किया था। तो इसमें कोई शक की बात नहीं है कि सबसे पहली बार इंडियंस को शेयर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन देने का जो प्रावधान था वो चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में किया गया था, मगर बाद में उसको ख़त्म कर दिया गया। तो इसके तहत आपको कुछ मदद वगैरह मिल नहीं पाई। एक्चुअल में जब आप, आपके लिए शेयर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन खोला गया था तो वो था चार्टर एक्ट ऑफ 1853। इसमें सिविल सर्विसेज वगैरह जो हैं वो आपके इंडियंस वगैरह को भी जो है बोल दिया गया कि ठीक है आप भी जो है इसमें शामिल वगैरह हो सकते हो, मगर इसका सबसे पहला प्रावधान जो है आपको चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में देखने के लिए मिलता है। चलें आगे बढ़ते हैं।
तो अपने को याद रखना है जब भी क्वेश्चन में ये पूछा जाए कि पहली बार प्रावधान कब किया गया था जिसके तहत ये पॉसिबल हो पाया कि या, या फिर इस चीज़ की संभावना बनी कि इंडियंस को भी शामिल किया जा सकता है इंडिया के एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह में, तो वो था चार्टर एक्ट 1833। मगर उसके बाद में उसके प्रावधानों को निगेट कर दिया गया था। एक्चुअल में ये लागू कब से हुआ है ये प्रावधान वगैरह, जब civil services was thrown open to the Indians, तो उसका जवाब हो जाएगा चार्टर एक्ट 1853। चलें आगे बढ़ते हैं, question number 11। Which of the following acts of British had separated legislative from executive? इनमें से कौन सा जो कानून है ब्रिटिशर्स का उसने लेजिस्लेटिव को एग्जीक्यूटिव से सेपरेट किया है? इसका जो सही जवाब है वो है चार्टर एक्ट ऑफ 1853। हुआ ये था कि अंग्रेज़ों ने ये कानून बनाया चार्टर एक्ट ऑफ 1853 और इसके तहत में ये बोला कि वाइसरॉय की जो आपकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल है या वाइसरॉय की जो काउंसिल वगैरह है, इसके दो हिस्से होंगे। एक हिस्से का काम होगा सिर्फ आपका प्रशासन या लेजिस्ले आपका एग्जीक्यूटिव वगैरह को संभालना और एक का काम होगा कानून वगैरह बनाना। तो लेजिस्लेचर जो है, अब ये जो कानून वगैरह बनाने की जिम्मेदारी एक हिस्से को दे दी और आपने प्रशासन वगैरह संभालने की जिम्मेदारी एक हिस्से को दे दी, तो यहाँ से जो है आपका पहली बार आपने लेजिस्लेटिव को एग्जीक्यूटिव से सेपरेट किया था, इसलिए चार्टर एक्ट ऑफ 1853 जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला देखते हैं question number 12। In which of the following acts the territorial division of governance in India was done? इनमें से कौन से कानून की मदद से टेरिटोरियल डिवीजन जो था गवर्नेंस के रिस्पेक्ट में इंडिया का किया गया था? टेरिटोरियल डिवीजन ऑफ गवर्नेंस का पहले तो मतलब समझना पड़ेगा। मतलब ये कि अंग्रेजों ने डिसाइड कर लिया कि हम लोग इतने इतने इलाके पे खुद रूल करेंगे और इतने इतने इलाकों पर कोई और रूल करेगा हमारे बिहाफ पर। इस तरीके से आपने टेरिटरी डिसाइड कर ली कि इतने इलाके पे अंग्रेज़ों की डायरेक्ट हुकूमत होगी और इतने इलाकों पे इनडायरेक्ट हुकूमत होगी। तो ये जो टे, आपका टेरिटोरियल डिवीजन किया गया था गवर्नेंस का इंडिया में, इसको किसकी मदद से किया गया था? ऑप्शन है government of India act 1858, Indian council act 1861, Indian council act 1892 और उसके बाद है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1861। इसका जो सही जवाब है वो है government of India act 1858। Government of India act 1858 में आपने ये बोला कि ईस्ट इंडिया कंपनी का राज खत्म, अब जितना भी प्रिंसली स्टेट्स वगैरह हैं उसके ऊपर हम लोग कब्जा करने की कोशिश नहीं करेंगे। आप लोग सिर्फ इतना करो कि इतना मान लो कि आप जो है हमारे मातहत हो या फिर हम जो हैं आपके सुपीरियर हैं, आप अपनी लॉयल्टी जो है प्लेज कर दो इंग्लैंड के राजा या रानी के नाम पर, जो भी प्रिंसली स्टेट्स वाले हैं अपने आप को उनका इन्फीरियर या जूनियर मान लो और उनके नाम पर जो है अपने शासन, अपना जो शासन वगैरह है चलाते रहो। तो उन सब उन सारे स्टेट्स वगैरह को फिर बोला गया था प्रिंसली स्टेट्स वगैरह। और बाकी वो सारा इलाका जो ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल में था, जिसके ऊपर ईस्ट इंडिया कंपनी रूल कर रही थी, उस पर हम लोग डायरेक्टली रूल करेंगे, तो वो सारे के सारे इलाके जो है वो कहलाए ब्रिटिश प्रोविंस। तो इस तरीके से आपने टेरिटोरियल डिवीजन जो किया था गवर्नेंस के रिस्पेक्ट में इंडिया का, वो किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 के तहत। चलें अगला question number 13, the act that transferred the powers from the British East India Company to the British Crown in India was. वो कानून जिसने जो राज करने की या प्रशासन की पावर जो थी ईस्ट इंडिया कंपनी से लेकर आपका जो ब्रिटिश क्राउन था उसको ट्रांसफर कर दी, वो कानून कौन सा है? इसका जवाब भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल जो है उसको एबॉलिश किया गया था उनका, उनको ये बोला गया था कि अब तुम घर जाओ, तुम्हारा शासन प्रशासन खत्म, और उनकी जगह पे ये लोग फिर खुद आके बैठ गए और उन्होंने फिर जो है ये ब्रिटिश क्राउन जो है उसने डायरेक्टली रूल करना शुरू कर दिया। इसी के चलते आपका जो 1857-58 तक का जो टाइम पीरियड है उसको कंपनी राज बोला जाता है, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल चल रहा था। और उसके बाद का जो टाइम पीरियड है 1858 से 1947 जब तक आज़ादी नहीं मिल गई, उसको जो है क्राउन रूल या फिर कई बार उसको जो है ब्रिटिश राज कहा जाता है या उसको सिंपली राज भी कहा जाता है। चलें अगला question number 14, Which of the following vested the Secretary of State for India with supreme control over the government of India? इनमें से किसने सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को गवर्नमेंट वगैरह जो चल रही थी यहाँ पे खास तौर पे उसके प्रशासनिक हिस्से के ऊपर सुप्रीम कंट्रोल दे दिया? आ, आप ऑप्शंस हैं Pitt's India Act 1784, Government of India Act 1858, Indian Council Act 1861, Morley Minto Reforms 1909। इसका जवाब भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट ने दो तीन बड़े बड़े बदलाव किए थे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट ने यह बोला था कि आज से आपका गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया जो है इस लड़के का नाम बदल के अपन ने कर दिया वाइसरॉय ऑफ इंडिया या सिंपली वाइसरॉय। ये जो है एक तरीके से ब्रिटिश क्राउन का डायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव रहने वाला है। बाकी इंडिया को जो सारा का सारा प्रशासन वगैरह है इसको संभालने की जिम्मेदारी आपने एक बंदे को दे दी जिसका नाम था अब secretary of state for India. अब ये व्यक्ति इंडिया कभी झांकने नहीं आता था, ये वहीं इंग्लैंड में बैठा हुआ था, ब्रिटिश पार्लियामेंट का मेंबर हुआ करता था, मगर इंडिया के जितना भी एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह चल रहा था उसका हेड या फिर उसका अध्यक्ष secretary of state for India को जो है बना दिया गया था। और ये सब कुछ किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 के तहत। क्वेश्चन नंबर 14, अगला question number 15, which of the following are among the provisions of the act of 1858? इनमें से कौन से जो है 1858 का जो कानून है उसके प्रोविजंस हैं या उसके प्रावधानों में से एक है। फिर से यहाँ पर अब आपको चार चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, या तो आपको सारे सही स्टेटमेंट पते होने चाहिए या फिर आप गलत स्टेटमेंट जो है वो पता करके एलिमिनेशन वगैरह का खेल खेल सकते हैं। देखते हैं, the administration of India and the Indian territories was transfer to the crown, ये बात सच है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 ने ये बोला कि अब से हिंदुस्तान का जो प्रशासन प्रशासन और बाकी सारी चीजें हैं वो क्राउन की या फिर ब्रिटिश रूल की, ब्रिटिश हुकूमत की डायरेक्ट जिम्मेदारी है, अब ईस्ट इंडिया कंपनी बीच में नहीं आएगी। दूसरा, the rule of East India Company was abolished, ये बात भी सच है कि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो शासन था उसे खत्म किया गया था। The Governor General of India was to be known as the Viceroy of India and the Secretary of State for India was also appointed, ये बात भी सच है, अभी आपको बताइए। चौथा, the administrative power of India was to be shared between the East India Company and the Crown of England. अब सोच के बताइए कॉमन सेंस के साथ में कि अगर ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन खत्म ही कर दिया है तो एडमिनिस्ट्रेटिव पावर को ईस्ट इंडिया कंपनी और क्राउन क्यों शेयर करेगा? एक बात। दूसरी बात, जब क्राउन ने डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली है कि हिंदुस्तान का पूरा शासन हम संभालेंगे तो ईस्ट इंडिया और ईस्ट इंडिया कंपनी अब रोल में कहीं पर भी नहीं आएगी, तो फिर ये लोग किस तरह से किसी शेयर वेयर में आ सकते हैं? ये स्टेटमेंट आपका गलत है। तो या तो अब आपको तीनों स्टेटमेंट ऊपर के पता होने चाहिए या फिर इतना तो कम से कम लॉजिक अगर आप नहीं भी पता है तो कॉमन सेंस से सोचेंगे तो चौथा स्टेटमेंट गलत है। अब चौथा स्टेटमेंट जहां जहां दिख रहा है उसको आप काट सकते हैं। चौथा स्टेटमेंट यहां पर है यानी कि ये सच नहीं हो सकता। चौथा स्टेटमेंट ऑप्शन नंबर सी में है, ये सच नहीं हो सकता। और ऑप्शन नंबर डी बोल रहा है कि सारे के सारे स्टेटमेंट जो है 1858 के पार्ट है, तो ये भी गलत है क्योंकि चौथा स्टेटमेंट तो है नहीं, तो सिंपली एलिमिनेट हो गया और ऑप्शन नंबर बी जो है उस पर आप पहुंच गए।
अब अगर आपको पहले दूसरे तीसरे स्टेटमेंट में से किसी एक में कंफ्यूजन भी है तो भी अगर आप गलत स्टेटमेंट पकड़ के एलिमिनेशन वगैरह लगाओ तो उसकी मदद से कहीं ना कहीं आप सही जवाब तक पहुंच जाते हो। इस तरह से क्वेश्चन नंबर 15 जो है वो सॉल्व हो जाता है। और क्वेश्चन नंबर 15 का सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर बी। चले अगला देखते हैं। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, इसमें अब अपने को असर्शन और रीजनिंग वाला क्वेश्चन पूछा गया। असर्शन में ये लोग बोल रहे हैं the government of India act 1858 transferred the governance of India from East India Company to the crown. यानी कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 है इसने क्या किया है, हिंदुस्तान का जो गवर्नेंस है, शासन प्रशासन वगैरह है, वो किससे किसको ट्रांसफर कर दिया है, ईस्ट इंडिया कंपनी से लेकर वो ट्रांसफर कर दिया है क्राउन को। तो ये बात तो सच है, इसको अपन लोगों ने अभी इसके पहले वाले MCQs में भी देखा था और जब लेक्चर किया था तब भी इसको डिटेल में डिस्कस किया था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 ने ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल अबॉलिश करके सारा का सारा जो पावर है वो ट्रांसफर कर दिया था क्राउन को। रीजन है the East India Company was unwilling to administer India any more. अब रीजन क्या दिया जा रहा है ये करने का कि ईस्ट इंडिया कंपनी अब हिंदुस्तान पे शासन और नहीं करना चाहती थी, उनका मन भर गया था, वो बोर हो गए थे और उन्होंने क्राउन से बोला कि भाई आकर जो है आप शासन वासन संभाल लो, अब हमारा मन नहीं हो गया, हमारा मन उठ गया, हम भर, हम हमारा मतलब जो है मन भर गया, अब हम हिमालय जा रहे हैं। ऐसा तो हुआ नहीं था, ये रीज़न तो जो है वो गलत है। हुआ क्या था, 1857 में क्रांति हो गई थी, जिस 1857 की क्रांति के चलते ईस्ट इंडिया कंपनी के पैर उखड़ गए थे और इसके बाद में अल्टीमेटली उनको एक आध साल लग गया आपका ये पूरी रेबेलियन को दबाने में और सारी चीज़ों को नॉर्मल करने में। तब तक ये बात कहाँ पहुँच गई, ये बात पहुँच गई आपका ब्रिटिश, आपका लंदन वगैरह में या फिर इंग्लैंड में ब्रिटिश क्राउन के पास में। उन्होंने फिर अल्टीमेटली जो है डिसाइड किया कि अब ईस्ट इंडिया कंपनी का जो शासन है उसको ख़त्म किया जाएगा और अब डायरेक्टली जो है हम लोग रूल करेंगे। तो ऐसा कहीं नहीं हुआ था कि ईस्ट इंडिया कंपनी वालों ने आके बोला था कि भैया हमें रूल नहीं करना, हम बोर हो गए हैं, हमारा मन नहीं करता, अब आप हम हिमालय जाना चाहते हैं, संन्यास ले रहे हैं, तो आप जो है आकर यहाँ पर रूल वगैरह कर लो। ऐसा कुछ नहीं हुआ था। तो आपका पहला असर्शन सही है मगर आपका रीज़न गलत है। ईस्ट इंडिया कंपनी ऐसा नहीं था कि और ज़्यादा एडमिनिस्टर करने के मूड में नहीं थी इंडिया को, मौका मिलता तो वो और ज़्यादा रूल करते और ज़्यादा एक्सप्लॉइट करते, मगर क्राउन ने बोला या फिर ब्रिटिश क्राउन ने बोला कि नहीं अब नहीं हो गया। तो इसका जो सही स्टेटमेंट बनेगा या इसका जो सही आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर सी, कि आपका असर्शन तो सही है मगर रीज़न जो है वो फॉल्स है। और ये क्वेश्चन कहाँ पूछा गया है, ये पूछ आपका एनडीए में 2006 में क्वेश्चन आया हुआ है। तो अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है इस and I am hope so कि आप लोगों से भी ये जो करते बना होगा। चले अगला देखते हैं question number 17। The first attempt to introduce a representative and popular element in the governance of India was made through. India में पहली बार जो गवर्नेंस वगैरह था, जो शासन था, उसमें रिप्रेजेंटेटिव और पॉपुलर एलिमेंट लाने की पहली कोशिश कब की गई थी? रिप्रेजेंटेटिव और, और पॉपुलर एलिमेंट का मतलब क्या होता है? लोगों के द्वारा चुनवा के या किसी भी तरीके से इलेक्ट करवा के, डायरेक्टली इनडायरेक्टली, अगर पूरी जनता के द्वारा नहीं हो सकता तो कुछ लोगों के द्वारा जो है चुनवा कर किसी भी तरीके से, मगर अगर आप किसी बंदे को इलेक्ट करवा के लाते हो तो फिर उसको बोला जाता है रिप्रेजेंटेटिव या फिर रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट, या फिर इस तरीके से कहते हैं कि पॉपुलर एलिमेंट, कि बंदा जो है वो चुनकर आया।
तो पहली कोशिश जो है लोगों को इलेक्ट करवा कर हिंदुस्तान का जो शासन प्रशासन या गवर्नेंस है उसका हिस्सा बनाने की कब की गई थी या कौन से एक्ट के तहत की गई थी? ऑप्शन है Indian council act 1861, Indian council act 1892, Indian council act 1909 and government of India act 1919। इसका सही जवाब है Indian council act 1861। Indian council act 1861 ने पहली बार कोशिश करी थी कि किसी तरीके से इनडायरेक्टली सही लोगों को थोड़ा सा इलेक्ट करवाकर जो है अपना शासन प्रशासन का हिस्सा बनाया जाए, ताकि कहने के लिए ही सही मगर हो जाए कि ये देखिए आप ही के बीच के लोग जो हैं ये भी साथ में हैं और ये भी शासन वगैरह कर रहे हैं, तो फिर हम अकेले जो हैं जिम्मेदार नहीं बनते किसी भी चीज़ के लिए अगर आपको कोई शिकायत वगैरह है तो। प्लस एक बात ये भी थी कि अगर ये लोग आएंगे तो कहीं ना कहीं ग्राउंड से जुड़े हुए लोग रहेंगे, कुछ ना कुछ समस्याओं के बारे में बताएंगे, तो थोड़ा सा इफेक्टिवली काम वगैरह भी जो है किया जा सकेगा। तो पहला कोशिश है, पहली अटेम्प्ट जो है इसकी ये की गई थी इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 में। चलो अगला, Consider the following statement regarding Indian Council Act 1861. 1861 का जो इंडियन काउंसिल एक्ट था इसके रिस्पेक्ट में कुछ स्टेटमेंट्स वगैरह दिए गए, उन्हें कंसिडर कर कर आपको उसके ऊपर एक जवाब देना है। पहला, the portfolio system was introduced. दूसरा, governor general allowed to promulgate ordinances. तीसरा, formation of legislative councils in Punjab, north western frontier province वगैरह वगैरह। तो यहाँ पर पोर्टफोलियो सिस्टम तो इंट्रोड्यूस हुआ था, इसमें कोई शक की बात नहीं है, ठीक है जी। पोर्टफोलियो सिस्टम 1861 में आया था, ये बात सच है। लेजिस्लेटिव काउंसिल्स जो थी पंजाब और नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस में, ये भी आई थी, ये बात भी सच है। इसका मतलब ये हो गया कि अब आपका सारा दारमदार इस बात पर है कि सेकंड स्टेटमेंट सच है या नहीं है। भाई जवाब यह है इसका कि तीनों स्टेटमेंट सच हैं। गवर्नर जनरल जो थे ये प्रोमलगेट कर सकते थे ऑर्डिनेंसेस वगैरह को भी। तो 1861 का जो ये कानून है इसने तीनों जो ये प्रावधान वगैरह बताए हैं, ये तीनों के तीनों प्रावधान वगैरह उसमें आते हैं कि आपने पोर्टफोलियो सिस्टम लागू किया था। पोर्टफोलियो सिस्टम क्या होता है लेक्चर्स में डिटेल में एक्सप्लेन किया था, तो जिसको नहीं पता वो इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 का जो मेरा लेक्चर है उसको जाकर देखे, उसमें पोर्टफोलियो सिस्टम डिटेल में 15-20 मिनट में मैंने उसको अच्छे से एक्सप्लेन किया। तो ये पोर्टफोलियो सिस्टम वाली बात तो सही है। दूसरा, गवर्नर जनरल को ऑर्डिनेंसेस वगैरह भी अलाउ किए गए थे प्रोमलगेट करने के लिए, बात भी सच है। तीसरा ये कि आपका ये जो फॉर्मेशन ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल था पंजाब में, नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस वगैरह में, ये सब भी जो है अलाउ किया गया था, तो ये बात भी सच है। तो आपका क्वेश्चन नंबर 18 जो है इसके पहले, दूसरे, तीसरे तीनों प्रावधान जो है वो सही हो जाते हैं एंड इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन जो है आपका सॉल्व हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 18 का सही जवाब हो गया ऑप्शन नंबर सी। अगला, Which among the following act was passed by British Parliament to increase in the size of legislative councils? अब ईस्ट इंडिया आ, ये which among the following was passed by British Parliament? British Parliament ने इनमें से कौन सा कानून पास किया था जिससे कि यहाँ पर जो हिंदुस्तान में लेजिस्लेटिव काउंसिल्स बनाई गई थी इनका साइज बढ़ाया जा सके। साइज बढ़ाने से मतलब है इनमें जो सीटें थी, नंबर ऑफ सीट्स वगैरह, उनको इंक्रीज करना था। ऑप्शन है रेगुलेटिंग एक्ट 1773, दूसरा है पिट्स इंडिया एक्ट 1784, तीसरा है इंडियन काउंसिल एक्ट और चौथा है इंडियन काउंसिल एक्ट 1919। तो इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 ने जो है आपकी जो सीट्स वगैरह थी लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में उनको इंक्रीज किया था। यह याद रखने वाली बात है, इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 ने सीट्स वगैरह को इंक्रीज किया था। तो इसका जो जवाब है which among the following act was passed by British Parliament to increase the size of the legislative council, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला देखते हैं question number 20, which of the following act Uh, which uh, by which of the following act Legislative Council of India received the power to discuss the budget? इनमें से कौन से एक्ट की मदद से आपकी जो लेजिस्लेटिव काउंसिल्स वगैरह हैं इनको बजट वगैरह डिस्कस करने की पावर मिली थी? उसका जवाब भी है इंडियन काउंसिल एक्ट 1892। ये हालांकि बजट डिस्कस कर सकते थे, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते थे, मगर बजट वगैरह जो है उसको डिस्कस करने की पावर इनको इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 की मदद से मिल गई थी। तो क्वेश्चन नंबर 20 का जो सही जवाब बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर बी। चलें अगला देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 21 है नेक्स्ट अपना। इसमें पूछा गया which of the following acts provided for communal representation in British India. इनमें से कौन से एक्ट ने ब्रिटिश इंडिया में कम्युनल रिप्रेजेंटेशन यानी कि धर्म के आधार पर रिप्रेजेंटेशन वगैरह जो है उसकी शुरुआत करी थी? तो इसका ऑप्शन है Indian council act 1892, Morley Minto reforms 1909, इसको इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 भी बोला जाता है। तीसरा है मॉन्टेग्यू क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स 1919, जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 भी बोलते हैं। और चौथा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। इसका सही जवाब है मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स या फिर इंडियन काउंसिल एक्ट 1909। ये वो एक्ट था जिसकी मदद से आपने अपना हिंदुस्तान में कम्युनल रिप्रेजेंटेशन या फिर सेपरेट इलेक्टोरेट की शुरुआत करवाई थी। Question number 22, the Morley Minto reform was declared in the year. अभी तो आसान सवाल है, इसके पीछे ही बताया कि आपका मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म 1909, तो 1909 ही आपका वो साल होगा जिसमें इसको रिप्रेजेंट करवा इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया था। तो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म जो है साल 1909 में आया था। अगला देखते हैं question number 23, which of the following acts introduced communal elections in India, या फिर इसको कम्युनल इलेक्टोरेट भी बोल सकते हैं कि इनमें से कौन सा एक्ट ने कम्युनल इलेक्शंस या फिर कम्युनल इलेक्टोरेट जो है हिंदुस्तान में शुरू किए थे। इसका भी जवाब वही हो जाएगा, government of India act sorry Indian council act 1909 या फिर मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स 1909। चलें, ये अब इसमें कम्युनल इलेक्शंस का मतलब क्या है कि धर्म के आधार पर लोग खड़े हो सकते हैं कहीं पर और धर्म के आधार पर जो है वो उस पर वोटिंग वगैरह कर सकते हैं। इस पर अपन ने डिटेल में बातचीत जब इसको पढ़ा था तब कर रखी थी। अगला देखते हैं, which of the following act introduce separate electorate for Muslims. इसमें से कौन सा एक्ट जो है उसने मुस्लिम्स के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट जो है उसको इंट्रोड्यूस करवाया था? Act of 1892, act of 1909, reforms of 1919, government of India act 1935। इसका जवाब हो जाएगा एक्ट ऑफ 1909, इसने आपका सेपरेट इलेक्टोरेट्स वगैरह मुस्लिम्स के लिए इंट्रोड्यूस करवाए। चलें तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which act allowed some elected representation in the legislature for the first time? इनमें से कौन से कानून ने पहली बार कुछ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेशन जो है लेजिस्लेचर में अलाउ किया था फर्स्ट टाइम? तो ऑप्शंस हैं government of India act 1858, Indian council act 1909, government of India act 1919, government of India act 1935। इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा इंडियन काउंसिल एक्ट 1909, जिसको हम लोग मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स भी कहते हैं।
इसने पहली बार जो है थोड़ा सा आपका रिप्रेजेंटेशन अलाउ किया था। हालांकि जो भी उसमें रिप्रेजेंटेशन में इलेक्शंस वगैरह थे वो इनडायरेक्ट इलेक्शंस थे, मगर हाँ पहली बार आपका जो थोड़ा बहुत रिप्रेजेंटेशन था वो इसमें मिला था। डायरेक्ट इलेक्शंस वगैरह आपके जी ओ आई उन्नीस सौ उन्नीस से आए थे, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 26। The act of 1909 was associated with. 1909 का जो एक्ट था वो किसके साथ में एसोसिएटेड है? Introduction of separate electorate, decentralisation, dyarchy and legislative councils. इसका सही जवाब हो जाएगा सेपरेट इलेक्टोरेट्स के साथ में है, ठीक है जी। इंट्रोडक्शन ऑफ सेपरेट इलेक्टोरेट जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 से किया गया था। तो ये पाँच छः सवाल जो है अपन ने लगातार इसके ऊपर देखें, इससे अपने को एक बात समझ में आती है। Separate electorate, Indian council act 1909, Morley Minto reforms, indirect election, पहली बार थोड़ा बहुत जो आपका रिप्रेजेंटेशन दिया गया था, ये सारी चीज़ें इसमें आपका सबकी सब जो है एक्ट ऑफ 1909 के साथ में एसोसिएट की जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 में बोला गया consider the following statement with reference to the provisions of Morley Minto reforms act in the colonial India. तो ये जो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स हैं उसके रिस्पेक्ट में कुछ प्रोविजंस वगैरह हैं, उससे रिलेटेड अपने को स्टेटमेंट्स दिए हैं और अपने को क्या बताना है, इनमें से कौन से स्टेटमेंट्स वगैरह जो हैं वो सही हैं। देखते हैं। The Morley Minto Reforms Act raised the numbers of additional members of the central legislature. Morley Minto Reform Act जो था इसने आपके जो सेंट्रल लेजिस्लेचर में आपके जो मेंबर्स वगैरह की संख्या थी इसको बढ़ाया था। पहला स्टेटमेंट ये बात सही है। आ, दूसरा, it introduce the principle of communal representation in the legislature. छः से सात सवाल देख लिए इसके ऊपर, ये बात भी सही है। It empowered the legislature to discuss the budget and to move resolutions on it, ये बात भी सही है। तो ये तीनों स्टेटमेंट जो है क्वेश्चन नंबर 27 के रिस्पेक्ट में सही है। तो सही जवाब जो बनता है वो बनता है ऑप्शन नंबर सी कि आपका जो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स था इसने आपके जो सेंट्रल लेजिस्लेचर में मेंबर्स हैं उनकी संख्या को भी बढ़ाया था। दूसरा, इसने आपके जो लेजिस्लेचर के मेंबर्स वगैरह हैं उनको बजट पास करने और रिजोल्यूशंस वगैरह की भी पावर दी थी और प्रिंसिपल ऑफ कम्युनल रिप्रेजेंटेशन तो खैर ये लेकर आया ही था। तो क्वेश्चन नंबर 27 का जो सही जवाब बनेगा वो बनेगा आपका सी। अगला देखते हैं। The Indian legislature was made bicameral for the first time by. Indian legislature जो है इसको बाई कैमरल कब बनाया गया था? बाई कैमरल का मतलब दो सदन, जैसे एक आपका अपर हाउस होता है और एक लोअर हाउस होता है। आज की तारीख में जैसे पार्लियामेंट है तो उसमें एक आपका अपर हाउस राज्यसभा है और लोअर हाउस जो है वो लोकसभा है। इसी तरीके से आपका अगर विधानसभा में बाई कैमरल लेजिस्लेचर है तो अपर हाउस जो है वो लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है और आपका जो आ, जो लोअर हाउस है वो लेजिस्लेटिव असेंबली होती है। इस तरीके से जो आपके दो सदन या दो हाउसेस की व्यवस्था है इसको बाई कैमरल लेजिस्लेचर बोला जाता है। अब इन्होंने हमसे ये बोला है क्वेश्चन में या ये पूछा है, ये क्वेश्चन आया हुआ है यूपीएससी का 2008 का सवाल है। इंडियन लेजिस्लेचर जो है इसको बाई कैमरल पहली बार कब बनाया गया था? ऑप्शंस हैं इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 के तहत, इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 के तहत, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 और उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। इसका जो सही जवाब है वो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ, sorry, government of India act 1919, government of India act 1919 जो है वो पहली बार अपने देश में बाई कैमरलिज्म वगैरह जो है वो लेकर आया था। तो क्वेश्चन नंबर 28 का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला, Dyarchy was first introduced under. Hindustan में डायआर्की या फिर जो सिस्टम ऑफ डबल गवर्नमेंट था ब्रिटिश, आपका ब्रिटिश क्राउन के टाइम पीरियड के वक्त में, वो सबसे पहले कब इंट्रोड्यूस हुआ था? ऑप्शंस हैं मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स में, मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म्स में, साइमन कमीशन प्लान में और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में। इसका जवाब है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 में ये डायआर्की पहली बार आया था, जिसको मॉन्टेग्यू क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म भी बोला जाता है या फिर इसको शॉर्ट में मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म्स भी बोला जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 29 का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर बी। अब अगर इसकी जगह पे इसका पूरा नाम भी लिखा होता मॉन्टेग्यू क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स, तब भी ये बात वही पढ़नी थी, तब भी ये जवाब सही था। या, या फिर अगर आपने इसकी जगह पे लिखा होता government of India act, short में लिख रहा हूं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, तब भी बात वही पड़ती। तो इन तीनों में से किसी भी शब्द का इस्तेमाल कर लें, तीनों इंटरचेंजेबली इस्तेमाल होने वाले नाम है, जवाब वही हो जाएगा आपका कि डायआर्की जो है किसके अंदर में आई थी, डायआर्की जो है वो आई थी आपका मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म्स या मॉन्टेग्यू क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स या फिर आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं। In the context of Indian history the principle of dyarchy refers to. Indian history के रिस्पेक्ट में अगर हम लोग देखें तो डायआर्की का जो कंसेप्ट है वो किसको रिफर करता है? Option A division of central legislature into two houses, दूसरा introduction of double government central and state government, तीसरा having two sets of ruler and in London, one in London and in and and another in Delhi, and चौथा है division of the subjects delegated to the provinces into two categories. देख लेते हैं फिर से इंडिया के कंटेक्स्ट में या इंडियन हिस्ट्री के कंटेक्स्ट में डायआर्की का क्या मतलब होता है। पहला option division of central government into central legislature into two houses, नहीं ये नहीं होता, ये तो बाई कैमरल ये तो बाई कैमरलिज्म कहलाता है। Introduction of double government centre and state government, ये भी गलत है, ये फेडरेशन का फीचर होता है। तीसरा having two seats sets of ruler, one in London another in Delhi, ये बात भी गलत है। चौथा division of the subjects delegated to the provinces into two categories, आपको जो प्रोविंसेस वगैरह को सब्जेक्ट्स दिए गए हैं उसको दो कैटेगरीज में डिवाइड करना, ये बात सच है कि डायआर्की का मतलब होता है स्टेट्स को जितने भी सब्जेक्ट्स वगैरह दिए गए हैं जिसके ऊपर वो कानून बना सकते हैं उसको दो कैटेगरीज में डिवाइड करना। दो, दो वो जो दो कैटेगरीज डिवाइड की गई थी या जो दो लिस्ट बनाई गई थी, एक थी आपकी ट्रांसफर्ड, दूसरी थी रिजर्व्ड। ट्रांसफर्ड जो लिस्ट थी उसके सब्जेक्ट्स वगैरह के ऊपर कानून बनाने का पावर मिनिस्टर्स के पास में था या फिर गवर्नर के पास में था with the aid of the ministers, और रिजर्व सब्जेक्ट्स में पावर जो था कानून बनाने का रिजर्व सब्जेक्ट्स की जो कैटेगरी या लिस्ट थी उसमें, तो वो था गवर्नर के पास में अपने ऑफिशियल्स वगैरह के साथ में, उसमें मिनिस्टर्स का कोई रोल वगैरह नहीं था। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का जो सही जवाब बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर डी। चलें अगला देखते हैं।
नेक्स्ट जो है अपना क्वेश्चन नंबर 31, इसमें पूछा गया which of the following was or were the main features of the Government of India Act 1919। इनमें से कौन कौन से जो हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के मेन फीचर्स हैं, ये हमको बताना है। सबसे पहला introduction of separate electorates for Muslims, दूसरा devolution of legislative authority by the centre, and तीसरा है expansion and and reconstitution of central and provincial legislatures. अब ये क्वेश्चन सीडीएस 2010 में आया हुआ सवाल है, चलें देखते हैं सब। अब ये क्वेश्चन में फिर वही है कि आपके पास तीन स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं और उसके बेसिस पे बताना है कौन कौन से स्टेटमेंट सही हैं, कौन कौन से गलत हैं। तो फिर से हम लोग एलिमिनेशन का इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर वो वाला स्टेटमेंट पकड़ लीजिए जो आपको पक्का पता है कि गलत है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 में सेपरेट इलेक्टोरेट्स का इंट्रोडक्शन नहीं हुआ था। सेपरेट इलेक्टोरेट्स का इंट्रोडक्शन हुआ था मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स 1909 में या फिर इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 में। इसका मतलब पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। सेपरेट इलेक्टोरेट्स को बढ़ाया जरूर गया था थोड़ा बहुत, मगर यहाँ पे ये नहीं किया गया था कि आपने सेपरेट इलेक्टोरेट्स को इंट्रोड्यूस किया था। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया, इस हिसाब से आपका ऑप्शन नंबर भी कटकर अलग हो जाता है। इसके बाद में devolution of legislative authority by the centre, ये बात सच है कि लेजिस्लेटिव अथॉरिटीज को डिवॉल्व किया गया था सेंटर के द्वारा स्टेट गवर्नमेंट्स या प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को, तो दूसरा स्टेटमेंट सही है। इस कायदे से देखा जाए तो सिर्फ ओनली थ्री नहीं हो सकता, अब आपके पास में डी बचता है और ए बचता है। Expansion and reconstitution of central and provincial legislature, ये बात भी गलत है, ऐसा भी कुछ नहीं हुआ था। एक्सपेंशन एंड रिकंस्टिट्यूशन वगैरह की कहीं पे कोई बात वगैरह नहीं की गई थी एज सच। तो इसका मतलब यह है कि सिर्फ आपका सेकंड स्टेटमेंट सही है, यानी कि पहला ऑप्शन जो है वो सही होना चाहिए। तो 31 का जो सही जवाब बन जाएगा वो बन जाएगा ए ओनली। अगला देखते हैं question number 32। Consider the following statements. The objective of the Montagu Chelmsford reforms of 1919 was. Montagu Chelmsford reforms 1919 के ऑब्जेक्टिव्स क्या थे? अब फिर वही बात आ गई कि आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 बोलो या फिर मॉन्टेग्यू क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स बोलो या फिर मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म बोलो, बात वही पड़ रही है। पहला objective to give the power to local government, दूसरा to establish dyarchy in the province, और तीसरा the extension of provincial legislature. अब इन तीन में से कौन सा स्टेटमेंट सही है हमको ये बताना है। Consider the following statement. The objective of the Montagu Chelmsford reforms of 1919 was, पहला to give the power to local government, ऐसी तो कोई बात नहीं थी, लोकल गवर्नमेंट को पावर देने की तो कहीं से कहीं तक कोई बात नहीं थी। आपका गवर्नर के अंडर में जो गवर्नमेंट चल रही थी उसके जो सब्जेक्ट्स थे उनको दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया था, ट्रांसफर एंड रिजर्व और डायआर्की वगैरह की व्यवस्था लाई गई थी। ये सब लोकल गवर्नमेंट का कोई इतना की कोई बात नहीं की गई थी। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। अब पहला स्टेटमेंट गलत हो गया तो काट दीजिए, पहला ये कट गया, ये कट गया और ये कट गया। अब सिर्फ आपके पास सी बचता है, तो ऐसे ही आपको आंसर मिल गया। To establish dyarchy in the provinces, ये बात सच है। The extension of provincial government, ये बात भी सच है। तो टू एंड थ्री जो है वो सही जवाब हो जाएगा। इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही आ गया। नहीं भी पता हो आपको जनरली थर्ड वाला स्टेटमेंट में अगर कंफ्यूजन हो, इतना तो तय है कि लोकल गवर्नमेंट से लेना देना नहीं था। पहला स्टेटमेंट गलत हो गया तो इसका मतलब आपका ऑप्शन नंबर ए कट के अलग हो गया, ऑप्शन नंबर बी कट के अलग हो गया, ऑप्शन डी कट के अलग हो गया। कई बार इस तरह से एलिमिनेशन आपके ज्यादा काम आ जाता है बनिस्बत नॉलेज जितना आपके पास है उसके, तो कई बार उसकी मदद से भी सवालों का जवाब सही हो जाता है। तो सही ऑप्शन जो है आपका सी है। क्वेश्चन नंबर 32 का सही ऑप्शन सी है। Question number 33, Which of the following was or were the main features of the Government of India Act 1919? इनमें से कौन सा जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 का मेन फीचर था या है? पहला, the act provided for the establishment for the first time in India of a public service commission. The act provided for the appointment of an Indian to the Viceroy's Executive Council as well as provincial executive councils. तीसरा, the provisions were made for classification of central and provincial subjects. अच्छा जी, तो ये बात तो सच है कि जो इस एक्ट ने जो है आपको पहली बार पब्लिक सर्विस कमीशन वगैरह बनाने का प्रावधान तो किया था। दूसरा जो है कि आपने पहली बार वाइसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में इंडियंस का अपॉइंटमेंट करवाया था, ये बात गलत है क्योंकि ये काम 1909 में हुआ था। मैंने आपको बताया था सत्येंद्र नाथ सिन्हा जो थे उनको आपका अपॉइंट किया गया था एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, उन्होंने लॉ मेंबर के तौर पर ज्वाइन किया था, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। अब सेकंड स्टेटमेंट गलत है तो जहां जहां पर सेकंड स्टेटमेंट दिख रहा है उठा के काट दो। ए ऑप्शन गलत हो गया, बी ऑप्शन गलत हो गया और डी ऑप्शन गलत हो गया, तो सी ऑप्शन जो है अपने आप ही सही निकल कर आ जाएगा। तो कई बार अब लेट से आपको ये पता है, आपने एक्ट जो है सतही तौर पर भी पढ़ा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, और या फिर अगर काफी अरसे से नहीं पढ़ा है तो आपको ये तो याद आ जाएगा कि पब्लिक सर्विस कमीशन की स्थापना की बात की गई थी। अगर आपने मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स वगैरह भी ढंग से देखें तो ये याद आ जाएगा कि वहां पर ये वाला प्रावधान डाला गया था, यहां पर नहीं डाला गया। अब तीसरे वाले के बारे में अगर नहीं अंदाजा लग रहा है कि provision was made for classification of central and provincial subject, let's say, हालांकि ये भी बनना चाहिए, आसान पॉइंट है, मगर अगर नहीं आपको अंदाजा लग रहा तो भी फिर आप जो है इन दोनों की मदद से खेल सकते हो। सेकंड स्टेटमेंट गलत है, जहां जहां दिख रहा है वहां वहां काट दो। इस तरीके से आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बच जाता है और सी वाला स्टेटमेंट जो है सही हो जाता है। एलिमिनेशन की ये टेक्निक बहुत काम आती है जब नॉलेज बहुत लिमिटेड हो या सवाल बड़ा अतरंगी सा फंस जाए, तो इसका इस्तेमाल करना है। वो वाला स्टेटमेंट पकड़ लो जो पक्का पता हो गलत हो और जहां जहां दिख रहा है वो एलिमिनेट कर दो। ज्यादा से ज्यादा ये होगा या तो आपको जवाब मिल जाएगा या फिर ये होगा कि आपके पास में दो ऑप्शंस बचेंगे जिसमें से कोई एक आपको चूज करना पड़ेगा। फिर आपको अब, अब अगर आंख बंद कर तुक्का भी, आंख बंद करके तुक्का भी मारना है या फिर अगर आपको उसमें भी चांस लेना है तो लीजिए। उसकी वजह यह है कि अगर इस तरीके के पांच सवाल बनते हैं जिसमें आपने दो ऑप्शंस एलिमिनेट कर दिए और आपके पास दो ऑप्शंस बचे हैं तो एक हाई प्रोबेबिलिटी है अगर आपने उसमें से दो तीन भी सही कर लिए तो भी आप नेगेटिव मार्किंग में नहीं जाओगे, आपका जो सम टोटल रहेगा वो पॉजिटिव बना रहेगा और कहीं ना कहीं इसकी मदद से आपका स्कोर वगैरह हो जाएगा। तो वो सवाल छोड़ के आने की अपेक्षा अगर उनको एलिमिनेशन वगैरह करके फिफ्टी फिफ्टी की स्थिति में लाके या तो आप कर दो या फिर सारे तीन ऑप्शन उड़ा के एक सही ऑप्शन तक पहुंच जाओ तो वो ज़्यादा बेटर है बनस्बत छोड़ के आने के। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का जो सही जवाब हो गया वो हो गया ऑप्शन नंबर सी। अगला देखते हैं question number thirty four. Which of the following is are the principal features of the Government of India Act 1919? इनमें से कौन सा जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 का प्रिंसिपल फीचर है? पहला, introduction of dyarchy in the executive governments of the provinces, सही बात है। Introduction of separate communal electorates for Muslims, ये गलत है, ये तो 1909 में आया था। Devolution of legislative authority by the centre to the provinces, ये बात टू एन एक्सटेंट सच है। चले, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका पहला जवाब हो जाएगा आपका आ, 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 इसका जो जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा वन ओनली। कैसे देख लेते हैं। Introduction of separate communal electorates for Muslims, ये स्टेटमेंट गलत है। सेकंड स्टेटमेंट जहां जहां दिख रहा है वहां उड़ा दो, ये कट गया, ये कट गया। अब या तो अब सारा दारमदार इस बात पर है कि आपका बी सही है, ए सही है या फिर सी सही है, वो इस बात पे है कि तीसरे स्टेटमेंट की क्या कहानी है। Devolution of legislative authority by the centre to the provinces. Legislative authority होती है कानून बनाने की पावर, आपने उसका डिवॉल्यूशन जो है प्रोविंसेस को किया था या नहीं, ये बात पूरी तरह से सच नहीं है। लेजिस्लेटिव अथॉरिटी का डिवॉल्यूशन उतना ज़्यादा नहीं होता, एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी का जो आ, का जो डिवॉल्यूशन है वो किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का जो सही जवाब बनेगा, ये स्टेटमेंट इस तरह से गलत हो जाता है, स्टेट इसका जो सही जवाब बनेगा वो बनेगा वन ओनली। चले अगला देखते हैं thirty fifth. The Government of India Act 1919 was uh, uh, the Government of India Act 1919 was passed by the British Parliament to introduce diarchy in the provincial governments. Government of India Act 1919 को पास किया गया था अंग्रेजों के द्वारा ताकि आपका प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स में डायआर्की को इंट्रोड्यूस किया जा सके। सही बात है। Montagu Chelmsford Reforms Committee has recommended the introduction of dyarchy in the provincial governments. ये बात भी सच है कि आपका जो ये डायआर्की है ये लाई गई थी जब आपका ये मॉन्टेग्यू क्लेम्सफोर्ड ने अपनी रिपोर्ट दी थी और उसमें बोला था कि आप जो है ये लेकर आइए, उसके बाद में इसको शामिल किया गया था। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा कि दोनों आपके असर्शन एंड रीजन सही हैं और रीजन जो है वो असर्शन को एक्सप्लेन कर रहा है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का सही जवाब क्या हो गया, ये हो गया ऑप्शन नंबर ए। चले आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आपका जो ये पहला पार्ट है आपका जो आ, हम लोग जो कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड वगैरह पढ़ रहे हैं, इसका इसके ऊपर जो MCQs वगैरह हैं उसका जो पहला पार्ट है वो यहाँ पे खत्म होता है। नेक्स्ट सेशन में हम लोग इसी के आगे जो और फर्दर जो है इसके बारे में हम लोग अपने डिस्कशन वगैरह को बढ़ाएंगे और फर्दर जो है इसके ऊपर दूसरे तरीके के सवाल वगैरह करेंगे। इसके बाद के जो एक्ट्स वगैरह हमने पढ़े थे उनके ऊपर जो क्वेश्चंस वगैरह बनते हैं उसके बारे में बातचीत करेंगे। अब यहाँ तक आपके जो पैंतीस सवाल हैं, अगर इसमें आपसे पंद्रह बीस सवाल भी सही नहीं हो रहे हैं तो फिर मेरी आपको सलाह रहेगी कि थोड़ा और मेहनत करें, थोड़ा और हाथ पैर मारें। जिनके पच्चीस से ज़्यादा सवाल सही जा रहे हैं उनका ठीक ठाक चल रहा है, अभी और थोड़ा सा एफर्ट मारने की ज़रूरत है, मगर फिर भी वेल एंड गुड है। तो प्रिपरेशन वगैरह पे भैया मेहनत करें, प्रिपरेशन वगैरह जो है उसको और ज़्यादा इम्प्रूव करें, प्रिपरेशन वगैरह जो है उसको और ज़्यादा अपना अभी पुश करने की ज़रूरत है। तो ये सेशन जो है हम लोग इसको यहीं पर समाप्त करते हैं। इसके आगे से ही अपना नेक्स्ट सेशन कंटिन्यू करेंगे हम लोग, जो जब मिलेंगे नेक्स्ट टाइम तो उसमें भी हम लोग इसी पर्टिकुलर सब टॉपिक के ऊपर और MCQs वगैरह की प्रैक्टिस करेंगे। मगर तब तक मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप लोग थोड़ा पढ़कर आएंगे इस टॉपिक को। चलें, सो इसी नोट पे हम लोग आज का सेशन जो है समाप्त करते हैं। बस समाप्त करने के पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि मैग्नेट ब्रेन्स जो है यहाँ पर आपको सारा का सारा quality educational content exclusively free of cost provide कराया जाता है। अब ये कंटेंट एक्सेस करने के आपके पास में तीन माध्यम या तीन मोड होते हैं। या तो आप इसको यूट्यूब का जो हमारा चैनल है उस पर देख लें, या फिर आप इसे हमारी मैग्नेट ब्रेन्स की वेबसाइट पर एक्सेस कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इसको आ, अपना हमारा ऐप डाउनलोड कर कर वहाँ पर भी एक्सेस कर सकते हैं। ये आपका मोबाइल पर भी चल जाएगा, ये आपके टैबलेट पर भी चल जाएगा, ये आपके लैपटॉप पर भी चल जाएगा, आपके पीसी पर भी चल जाएगा। तो जहाँ पर भी आप इसे देखना चाहते हैं वहाँ पर आप इसे देख सकते हैं, वहाँ पर आप इसे एक्सेस कर सकते हैं। तो इसका जितना हो सके उतना ज़्यादा फ़ायदा उठाएँ, जितना हो सके उतना ज़्यादा अपनी प्रिपरेशन को इन्हेंस करें। यहाँ पर सिर्फ आपको कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी ही नहीं करवाई जाती, इसके अलावा आपको और भी बहुत सारा कंटेंट यहाँ पे देखने के लिए मिलता है।
सीबीएसई अगर आप किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक किसी भी क्लास का कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, आपको उसका कंटेंट यहाँ पर मिल जाएगा, अवेलेबल है वो। ना सिर्फ इंग्लिश मीडियम में अवेलेबल है बट साथ ही साथ हिंदी मीडियम में अवेलेबल है। अगर आप किसी और बोर्ड का कंटेंट पढ़ना चाहते हैं, यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड, तो उसका भी कंटेंट आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा ओलंपियाड के लिए पढ़ रहे हैं, सीयूईटी के लिए पढ़ रहे हैं, आईआईटी जेईई, नीट, इसका भी कंटेंट आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। प्लस वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का कंटेंट आपको मिलता ही है। तो इस पर्टिकुलर वेंचर का, इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव का, इस मुहिम का जितना हो सके उतना ज़्यादा फ़ायदा उठाएं, दूसरों को भी इसके बारे में बताएं, दूसरों तक भी इसके बारे में जो है खबर पहुंचाएं जिनको नहीं पता है Magnet Brains के बारे में और आपको लगता है जिन्हें इसकी ज़रूरत है। अपनी भी मदद करें, दूसरों की भी मदद करें, मेहनत करते रहें और तरक्की और उन्नति के पथ पर आगे बढ़ते रहें। इसी नोट पे calling it the day and concluding the session. अपना बहुत ध्यान रखें, खुश रहें, पॉजिटिव रहें, हंसते मुस्कुराते रहें एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जुड़े रहें Magnet Brains के साथ। थैंक यू, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।